नमस्कार दोस्तों, ये हमारे NIOS सीरीज़ की चौथी वीडियो है। अभी तक हमने प्राचीन शिक्षा और कंपनी के अधीन शिक्षा और उसके बाद हमने मैकाले का जो विवरण पत्र था, ठीक है, मैकाले का जो विवरण पत्र था उसके बारे में हमने पिछली तीन वीडियोस में बात कर ली है। और हमने तीसरी वीडियो में 1833 के चार्टर के बारे में बात की थी, ठीक है। तो अभी तक आपने अगर ये तीनों वीडियोस नहीं देखी हैं तो ऊपर आई बटन में क्लिक करके आप इनको देख सकते हैं। इनकी पूरी NIOS की पूरी एक प्लेलिस्ट बना दी गई है, तो आप उसमें जाके इन वीडियोस को देख सकते हैं, ठीक है। तो हम इस अपनी अगली वीडियो को शुरू करते हैं और हम आज बात करने वाले हैं wood's despatch के बारे में, जो कि अट्ठारह में आया था, ठीक है। तो आज हम इसके बारे में बात करने वाले हैं, तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। तो wood's despatch की अगर हम बात करें तो ये एक व्यापक शिक्षा प्रणाली और संगठनात्मक संरचना को एक बदलने वाली एक नीति थी, जिसने आधुनिक शिक्षा की एक विचारधारा को प्रस्तुत किया, ठीक है। तो अगर हम NIOS में बात करें तो उपयुक्त अनुच्छेदों जो हमने 1833 का चार्टर पढ़ा था और उसके 20 साल पहले हमने 1813 को जो चार्टर आया था उसको देखा था और उसमें एक धारा थी 43, ठीक है, और उसमें एक लाख का प्रावधान था। ये उसी के बारे में बात की जा रही है कि उपयुक्त अनुच्छेदों में आपने देखा कि किस प्रकार लॉर्ड मैकाले के मिंट्स ने बेंटिक सरकार की शिक्षा नीति को प्रभावित प्रभावित किया, जो अगले 40 वर्ष तक लागू रही। सन अट्ठारह में जब कंपनी चार्टर को नवीनीकरण विचार के लिए ब्रिटिश संसद के सम्मुख आया तो संसद ने भारत में शिक्षा की प्रगति की जांच की। हमने पहले ही बात की थी कि प्रत्येक 20 साल पे जो चार्टर होते थे उन पर समीक्षा की जाती थी और उनका नवीनीकरण किया जाता था। तो 1833 के बाद फिर अट्ठारह में एक चार्टर आया और उस चार्टर का जो नवीनीकरण हुआ उसमें ब्रिटिश संसद के जब वो सम्मुख गया तो वहाँ पे भारतीय शिक्षा की प्रगति की जांच की गई कि जो 1834 में जो मैकाले मिंट्स आया था या 1833 के जो प्रावधान किए गए थे तो उसमें क्या कार्य हुए और शिक्षा की स्थिति कहाँ तक पहुँची, इसकी यहाँ पे प्रगति की जांच की गई। इस जांच के आधार पर की गई टिप्पणियों तथा प्रस्तावित सुधारों के रूप में शिक्षा का चार्टर, जिसे अट्ठारह का wood's despatch कहा जाता है, ठीक है, जारी किया गया। भारत में wood's despatch को शिक्षा का मैग्ना कार्टा महाधिकार पत्र समझा जाता है या कहा जाता है। तो यहाँ पे दो चार चीज़ें कुछ इंपॉर्टेंट निकल के आती हैं, ठीक है। तो अगर हम बात करें तो सबसे पहली चीज़ अट्ठारह का जो चार्टर था, ठीक है, अट्ठारह के चार्टर में ब्रिटिश संसद ने ब्रिटिश संसद ने भारतीय शिक्षा की प्रगति की जांच की समी जांच करने के लिए एक कमेटी बनाई। कमेटी में जो वुड थे उन्होंने शिक्षा का चार्टर दिया, ठीक है, शिक्षा का एक चार्टर दिया जिसे अट्ठारह अट्ठारह सौ चौवन का wood dispatch कहा जाता है। ठीक, और इसी wood dispatch को हम शिक्षा का मैग्ना कार्टा कहते हैं, महाधिकार पत्र कहते हैं। ठीक है, तो कुल मिला के हमारे इस स्लाइड में इंपॉर्टेंट चीज़ें ये हैं कि अट्ठारह सौ तिरपन के चार्टर में भारतीय शिक्षा की समीक्षा की गई और उसके बाद उस समीक्षा के फलस्वरूप अट्ठारह सौ चौवन का wood dispatch आया और wood dispatch को ही शिक्षा का मैग्ना कार्टा कहा जाता है या समझा जाता है। ठीक है, तो ये हमारी इतनी इंपॉर्टेंट चीज़ें यहाँ पे हो गई। उसके बाद ब्रिटिश संसद ब्रिटिश संसद की ओर से शिक्षा नीति के रूप में अपनाई जाने वाली यह पहली सरकारी घोषणा थी। यहाँ पे आपको ये ध्यान रखना है, ऐसे 1833 में जो हमारा चार्टर आया था, जो 1833 में हमारा चार्टर आया था, उसमें कंपनी ने सुझाव मांगा था मैकाले से। ठीक है, 1833 के चार्टर में, फिर 1834 में मैकाले आया, फिर 35 में उसने सुझाव दिया। तो ये कंपनी सारे काम कर रही थी। ठीक है, यहाँ तक सारे काम कंपनी कर रही थी। लेकिन जो अट्ठारह सौ चौवन का जो हमारा चार्टर आता है, जो wood dispatch आता है, तो ये ब्रिटिश संसद की तरफ से पहली सरकारी घोषणा थी शिक्षा के लिए। ठीक है, यह wood dispatch प्रेषण एक महत्वपूर्ण व्यापक शैक्षिक दस्तावेज है तथा भारतीय शिक्षा के इतिहास में इसका एक अनन्य अनूठा स्थान है। wood dispatch के द्वारा भारतवासियों की शिक्षा का दायित्व ईस्ट इंडिया कंपनी पर डाल दिया गया। यहाँ पे जो ब्रिटिश संसद थी उसने सारा दायित्व ईस्ट इंडिया कंपनी को सौंप दिया कि वो भारत में शिक्षा का प्रावधान और अच्छे से करे। ठीक है, किया गया कि किसी भी अवस्था में इसकी अवहेलना ना हो और शिक्षा को किसी भी अवस्था में नकारा ना जाए और शिक्षा की व्यवस्था अच्छे से की जाए। ये जो ब्रिटेन की संसद थी, ब्रिटिश संसद थी, उसने डाला ये ईस्ट इंडिया कंपनी पे दायित्व डाला। इस प्रेषण ने भारत में शिक्षा को एक नई दिशा दी जिसका आज की भारत की शिक्षा पर प्रभाव देखा जा सकता है। ठीक, तो अगर हम आगे बात करें अब, तो आगे इस शिक्षा का उद्देश्य यूरोपीय कलाओं, विज्ञान, दर्शन तथा साहित्य का अंग्रेजी के माध्यम से प्रसारण करना था। यहाँ पे भी बातें वही की गई थी, मैक्सिमम बातें वही थी जो मैकाले ने की थी कि शिक्षा का उद्देश्य यूरोपीय कलाओं, विज्ञान, दर्शन तथा साहित्य का अंग्रेजी के माध्यम से प्रसारण था। यहाँ पे भी जो पाश्चात्य बात, जो पाश्चात्य साहित्य थे उन्हीं की बात की जा रही थी, उन्हीं को बढ़ाने की यहाँ पे भी बात की जा रही थी। ठीक, फिर उसके बाद है भारतीय भाषाओं के उन्नयन को प्रोत्साहित करना भी इस उद्देश्य में सम्मिलित था। लेकिन जो मैकाले का मिनट्स था उसके अलावा उस डिस्पैच में ये भी बात की गई कि थोड़ा महत्व यहाँ भारतीय भाषाओं को भी दिया गया और जो लोग भारतीय भाषाओं में शिक्षा ग्रहण करना चाह रहे थे तो उनको भी यहाँ प्रावधान बनाए गए कि वो भी शिक्षा ग्रहण कर सकते हैं और भारतीय भाषाओं के उन्नयन को भी यहाँ पे महत्व दिया गया। उसके बाद लोक नौकरशाही की उत्पत्ति इस शिक्षा का एक महत्वपूर्ण उद्देश्य था।
और Wood's Despatch का जो मेन उद्देश्य था, वो जो कंपनी थी, कंपनी में अच्छे खासे जो वहाँ पे वर्कर थे, जो कर्मचारी थे, तो उनकी शिक्षा को थोड़ा समृद्ध करना था और नौकरशाही को बढ़ावा देना था, जिससे जो कंपनी थी कंपनी थी उसको अच्छे कर्मचारी मिल सकें, इसका मेन उद्देश्य ये था। ठीक है, इसके बाद इस प्रयोजन के लिए जन शिक्षा प्रचार को प्राथमिकता दी गई, जन शिक्षा के प्रसार को प्राथमिकता दी गई, और जिससे जन शिक्षा जब लोग शिक्षित होंगे तो जो कंपनी है, कंपनी को भी शिक्षित कर्मचारी मिलेंगे। ठीक है, तो इसका मेन उद्देश्य यही था। अब अगर हम आगे बात करें इसमें, तो इसलिए बहुत सारे प्राथमिक, मिडिल तथा हाई स्कूल खोले गए। अब ये स्लाइड आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है। ठीक है, यहाँ पे बात की जा रही है कि इसके लिए बहुत सारी जो जन शिक्षा प्रचार के लिए यहाँ पे बात की जा रही है, जन शिक्षा प्रचार के लिए बहुत सारे प्राथमिक, मिडिल तथा हाई स्कूल खोले गए। प्रथम बार Wood's Despatch ने देश के पाँचों प्रांतों बंगाल, बॉम्बे, मद्रास, पंजाब तथा नॉर्थ वेस्ट प्रांत में डिपार्टमेंट ऑफ पब्लिक इंस्ट्रक्शन खोले गए। उच्च शिक्षा के लिए समस्त संगठनात्मक व्यवस्था के साथ विश्वविद्यालय खोलने की योजना बनाई गई। इन विश्वविद्यालयों का उद्देश्य परीक्षाओं का संचालन करना तथा विभिन्न विषयों और भाषाओं में सफल विद्यार्थियों को डिग्री प्रदान करना था। इसके फलस्वरूप अठारह सौ सत्तावन में पहले तीन विश्वविद्यालयों की स्थापना की गई। ये विश्वविद्यालय कलकत्ता, बॉम्बे तथा मद्रास में खोले गए। तो ये ये स्लाइड हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है। यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चन आते रहते हैं एग्जाम्स में। तो यहाँ पे सबसे पहले प्राथमिक, मिडिल तथा हाई स्कूल खोले गए Wood's Despatch के अनुसार। ठीक है, उसके बाद प्रथम बार पाँचों प्रांतों में बंगाल, बॉम्बे, मद्रास, पंजाब तथा नॉर्थ वेस्ट प्रांत में डिपार्टमेंट ऑफ पब्लिक इंस्ट्रक्शन खोले गए। ठीक, उसके बाद फिर यहाँ पे संगठनात्मक व्यवस्था के साथ विश्वविद्यालय खोलने की योजना बनाई गई और इन विश्वविद्यालयों में भाषाओं में विभिन्न विषयों में, इसमें अंग्रेजी भी थी, हिंदी थी, अरबी थी, फारसी थी, विभिन्न भाषाओं में सफल विद्यार्थियों को डिग्री प्रदान करना था। इसके फलस्वरूप अठारह सौ सत्तावन में पहले तीन विश्वविद्यालय, यहाँ पे पहले तीन विश्वविद्यालय की बात की जा रही है, ये विश्वविद्यालय थे कलकत्ता, बॉम्बे और मद्रास। पहले तीन विश्वविद्यालय कलकत्ता, बॉम्बे और मद्रास में खोले गए और मद्रास को ही हम चेन्नई कहते हैं, जो आज का हमारा, ठीक है, चेन्नई है, यही तब का हमारा मद्रास हुआ करता था। ठीक, तो यहाँ पे जो पहले तीन विश्वविद्यालय खो गए, खोले गए वो कलकत्ता, बॉम्बे तथा मद्रास में खोले गए अठारह सौ सत्तावन में। तो ये इतनी चीज़ें इस स्लाइड में इंपॉर्टेंट हो जाती हैं। अब इसके बाद अगर हम आगे बात करें तो वुड डिस्पैच के द्वारा शिक्षा के अधिकांश पक्षों में संबंधित अनुशंसाएँ दी गई, जैसे देश भर में श्रेणीकृत विद्यालयों, प्रारंभिक स्कूल, हाई स्कूल, इंटरमीडिएट कॉलेजों तथा विश्वविद्यालयों का नेटवर्क स्थापित करना, विद्यालयों को वित्त सहायता देने के लिए ग्रांट इन एंड सहायक अनुदान प्रणाली, महिलाओं की शिक्षा के लिए प्रावधान, अध्यापकों का प्रशिक्षण तथा व्यावसायिक विकास तथा लोगों के व्यावसायिक कुशलता के विकास के लिए चिकित्सा, इंजीनियरिंग, विधि कानून तथा व्यावसायिक शिक्षा की अन्य संस्थाएँ यहाँ पे खोलने की बात की गई। तो यहाँ पे अगर हम इम्पोर्टेंट चीज़ें देखें तो यहाँ पे श्रेणीकृत विद्यालयों की बात की गई कि प्राथमिक school, high school, intermediate college, विश्वविद्यालयों, इनको एक साथ लिंक कर दिया जाए आपस में और विद्यालयों को वित्तीय सहायता भी प्राप्त की जाए और इसके लिए ग्रांट इन एड सहायक अनुदान बनाए गए, ठीक है। और इसमें महिलाओं के शिक्षा को भी प्रोत्साहन दिया गया, उसके साथ साथ अध्यापकों को भी प्रशिक्षण, प्रशिक्षित करवाने के लिए यहाँ पे प्रावधान बनाए गए। और यहाँ पे व्यावसायिक शिक्षा की भी बात की गई वुड डिस्पैच में, और उसके साथ साथ चिकित्सा, इंजीनियरिंग, विधि कानून आदि आदि में भी शिक्षित करने की लोगों की बात की गई और व्यावसायिक शिक्षा को यहाँ पे बढ़ावा दिया गया, ठीक। और अगर हम आगे बात करें इसमें तो वुड डिस्पैच का महत्व इस बात में था कि इसके द्वारा भारत के भावी विकास के लिए बहुत सारी मूल्यवान तथा मूलभूत अनुशंसाएँ की गईं। कई मुद्दों जैसे शिक्षा का श्रेणीकरण, शिक्षा का माध्यम इत्यादि को वुड डिस्पैच ने एक नई दिशा प्रदान की और भारत के भावी शैक्षिक विकास के लिए नई योजनाओं के प्रस्ताव रखे। तो यहाँ पे ऐसा कुछ इंपॉर्टेंट है नहीं, हम आगे बढ़ते हैं इसमें। तो आगे है कि इस दस्तावेज के मुख्य प्रावधानों का ऐतिहासिक महत्व है। इससे माध्यमिक शिक्षा को और कुछ सीमा तक प्राथमिक शिक्षा को बढ़ावा मिला। यहाँ पे माध्यमिक शिक्षा को बढ़ावा मिला, उसके साथ साथ प्राथमिक शिक्षा को भी बढ़ावा मिला। यद्यप ऐसा देखने में आया कि वुड woods despatch की कुछ महत्वपूर्ण अनुशंसाओं को काफ़ी समय तक कार्यान्वित नहीं किया गया और कुछ का कार्य कार्यान्वयन बेढंगे तरीके से किया गया। वुड डिस्पैच के प्रथम तीस वर्षों में सरकारी संस्थाओं में क्रमिक रूप से बढ़ोतरी हुई। क्रिश्चियन मिशनरियों को छोड़कर अन्य निजी प्रयासों को प्रोत्साहन नहीं मिला। तो यहाँ पे वुड डिस्पैच ने क्रिश्चियंस मिशनरियों को भी बहुत सारी सहायता यहाँ पे प्रदान की। अनुदान, जब अनुदान आयोग बनाए गए तो अनुदान सभी विद्यालयों के लिए थे, लेकिन जो सरकारें थी वो क्रिश्चियन मिशनरियों की चल रही थी, अंग्रेज़ों की सरकार चल रही थी। तो ये जो उसका लाभ था वो मूलतः क्रिश्चियन मिशनरियों को ही मिला। ठीक है, अब अगर हम आगे बात करें इसमें तो जन शिक्षा के प्रसार की योजना साकार नहीं हो पाई और न ही वान वार्नेकुलर हाई स्कूल स्थापित किए जा सके।
इसमें सार्वजनिक शिक्षा में भी कोई विशेष योगदान नहीं दिया गया। एक शताब्दी के पश्चात भी woods despatch भारतीय आकांक्षाओं को नहीं पहचान पाया। जैसा कि आपको विदित है, अब यहाँ पे जो मेन बात थी, थी कि अट्ठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के तुरंत पश्चात ईस्ट इंडिया कंपनी को भंग कर दिया गया और सरकार सीधे ब्रिटिश साम्राज्य के अधीन हो गई। कि अट्ठारह सौ सत्तावन का जो विद्रोह हुआ उसके पश्चात ईस्ट इंडिया कंपनी को भंग करके क्राउन सीधे अपने, क्राउन ने शासन सीधे अपने हाथ में ले लिया और जो सरकार थी वो ब्रिटिश साम्राज्य के अधीन आ गई। फलस्वरूप साम्राज्य को संगठित दृढ़ कर, दृढ़ करने के प्रयास आरंभ हो गए थे और शिक्षा की कुछ सीमा तक उपेक्षा की गई। तो यहाँ पे जो सरकार का मेन फोकस हो गया वो अपने शासन को संगठित करने का हो गया और जिसकी वजह से यहाँ पे woods despatch जो था उसके स, उसके सारे प्रावधानों को कार्यान्वित नहीं किया जा सका। तो अब अभी तक हमने NIOS को यहाँ पे NIOS में जितनी चीज़ें दी गई हैं उनको हमने कंप्लीट कर लिया है, ठीक है। तो अब जो चीज़ें यहाँ पे हम इसको एक समरी देख लेते हैं, पूरे woods despatch की समरी हम देख लेते हैं कि इसमें मेन मेन चीज़ें क्या थी। तो सबसे पहले यहाँ पे जो शिक्षा का उत्तरदायित्व था, ठीक है, तो वुड घोषणा पत्र में यह बात स्वीकार की गई कि शिक्षा की जिम्मेदारी कंपनी पर रहेगी, तो शिक्षा का सारा उत्तरदायित्व कंपनी को सौंप दिया गया, ठीक है। ठीक है, यहाँ पे जो हमारा पहला पॉइंट है कि शिक्षा का उत्तरदायित्व, तो शिक्षा का उत्तरदायित्व या जिम्मेदारी कंपनी को सौंप दी गई। अब अगर हम आगे बात करें शिक्षा का उद्देश्य, तो woods despatch में शिक्षा का उद्देश्य भारतीय जन समुदाय तथा अंग्रेजों के राज्य शासन संबंधी हितों को ध्यान में रखकर बनाया गया। यहाँ पे जो शिक्षा का मेन उद्देश्य था वो था वो था कर्मचारी प्रदान करना, ठीक है, कंपनी को कर्मचारी प्रदान करना। यहाँ पे शिक्षा का मेन उद्देश्य था कि कंपनी को कैसे अच्छे से अच्छे शिक्षित कर्मचारी शिक्षा के माध्यम से दिए जा सकें, ठीक। तो अगर हम आगे बात करें, अब हमारा अगला पॉइंट है कि पाठ्यक्रम। तो woods despatch ने कुछ पाठ्यक्रम या करिकुलम भी निर्धारित किया शिक्षा का, कि घोषणा पत्र में प्राच्य पाश्चात्य विवाद का भी उल्लेख किया गया और वुड ने संस्कृत, अरबी और फारसी की उपयोगिता को स्वीकार करके उनको पाठ्यक्रम में विशेष स्थान देने के बात कही। तो यहाँ पे संस्कृत, अरबी और फारसी को भी पाठ्यक्रम में स्थान मिला और अंत में उसने भी मैकाले की भांति पाश्चात्य ज्ञान विज्ञान को भारतवासियों के लिए उपयुक्त स्वीकार करते हुए यूरोपीय कला, विज्ञान, दर्शन तथा साहित्य का प्रसार भारत में करने की इच्छा प्रकट प्रकट की, ठीक है, या इच्छा व्यक्त की व्यक्त की। तो ये तो यहाँ पे उन्होंने बात तो की कि संस्कृत, अरबी और फारसी को भी शिक्षा का माध्यम रखा जाए, लेकिन इन्होंने जो यहाँ पे वुड्स ने संस्कृत, अरबी और फारसी की उपयोगिता को स्वीकार तो किया, लेकिन अंत में वो भी मैकाले की तरह पाश्चात्य ज्ञान विज्ञान को भारतवासियों के लिए उपयुक्त स्वीकार किया और यूरोपीय कला विज्ञान और दर्शन तथा साहित्य का प्रसार भारत में करने की इच्छा व्यक्त की। तो कुल मिला के स्टार्टिंग में तो वुड्स ने कहा कि ये संस्कृत, अरबी और फारसी को आप पाठ्यक्रम में रखो, इनको भी पढ़ाओ, लेकिन लास्ट में उसने कहा कि इसको पढ़ने के साथ साथ सबसे महत्वपूर्ण उनको अंग्रेजी में शिक्षित करना है। वुड्स ने ये भी चीज़ यहाँ पे प्रस्तावित की। ठीक है, अब अगर हम आगे बात करें इसमें तो अगला है शिक्षा का माध्यम। तो शिक्षा का माध्यम यहाँ पे क्षेत्रीय भाषाएँ रखी गईं, ठीक है, और उसके साथ साथ यहाँ पे अंग्रेजी भी रखी गई। तो वुड्स ने कहा कि भारतीयों को क्षेत्रीय भा-, क्षेत्रीय भाषाओं में शिक्षा दी जाए, लेकिन उसके साथ साथ अंग्रेजी भी यहाँ पे इन्होंने महत्वपूर्ण मानी। ठीक है, अंग्रेजी पे इन्होंने ज़्यादा जोर दिया और साथ साथ भारतीय शिक्षा को, भारतीय जो भाषा थी, क्षेत्रीय भाषा थी, उसमें भी शिक्षा को इन्होंने प्रस्तावित किया। तो शिक्षा का माध्यम यहाँ क्षेत्रीय भाषा और अंग्रेजी यहाँ पे दोनों था। अब अगर हम आगे बात कर लें इसमें, ठीक, अगर हम आगे बात करें तो यहाँ पे विश्वविद्यालयों की स्थापना की बात की गई कि भारतीयों को उच्च शिक्षा प्रदान करने के लिए कोलकाता, मुंबई और यदि आवश्यक हो तो चेन्नई तथा अन्य स्थानों में विश्वविद्यालय स्थापित करने का आदेश दिया गया। ये विश्वविद्यालय आदर्श रूप में लंदन विश्वविद्यालय का अनुकरण करेंगे। तो यहाँ पे तीन प्रमुख विश्वविद्यालयों की स्थापना की बात की गई कि कोलकाता, मुंबई और चेन्नई या जिसे मद्रास कहते हैं, वहाँ पे तीन प्रमुख विश्वविद्यालय खोले जाएंगे और इनका जो मूल होगा, इन, इनमें जो शिक्षण की पद्धति होगी वो लंदन विश्वविद्यालय का अनुकरण करेगी। ठीक है, तो यहाँ पे ये इन्होंने बात की विश्वविद्यालयों की स्थापना के बारे में वुड्स ने ये बात की। अब अगर हम आगे बात करें तो फिर यहाँ वुड्स ने आगे बात की क्रमबद्ध विद्यालयों की स्थापना के बारे में बात की। तो उसने कहा कि सबसे नीचे हमारा प्राथमिक स्कूल होगा, ठीक है, सबसे पहले हम सबसे नीचे हमारा प्राथमिक स्कूल होगा और उसके बाद फिर मिडिल स्कूल होगा और उसके बाद फिर हाई स्कूल खोले जाएंगे और उसके बाद फिर कॉलेज होगा और उसके बाद फिर विश्वविद्यालय होगा। और ये इनको एक साथ ये लिंक कर दिया जाएगा, इनका एक नेटवर्क बना दिया जाएगा कि ये सभी जो विद्यालय होंगे ये आपस में लिंक होंगे और एक दूसरे को अपना जो अपना जो रिसोर्स होगा, ज्ञान होगा, ये एक दूसरे को प्रचार ये प्रचारित प्रसारित करते रहेंगे। ठीक है, तो यहाँ पे क्रमबद्ध विद्यालयों की स्थापना की बात की गई जिसमें प्राथमिक school, middle school, high school, college और विश्वविद्यालय यहाँ पे ये पांचों शामिल थे। ठीक, अब अगर हम आगे बात करें तो आगे हमारा जो पॉइंट आ जाता है कि घोषणा पत्र का तत्कालीन प्रभाव। कैसे वुड का घोषणा पत्र जो अट्ठारह में आया तो इसका जो तात्कालिक प्रभाव पड़ा, अब हम उसको देख लेते हैं। ठीक तो अट्ठारह तक प्रांतों में शिक्षा विभागों की स्थापना हो गई। ये चौवन में आया था, दो ही साल के भीतर अट्ठारह तक सभी प्रांतों में शिक्षा विभागों की स्थापना हो गई। अगला पॉइंट हम देखें, सभी प्रांतों में सहायता अनुदान प्रणाली का शुभारंभ हो गया। जो सहायता अनुदान की वुड ने बात की थी, उसकी भी प्रणाली का शुभारंभ हो गया यहाँ पे सभी प्रांतों में अट्ठारह तक। उसके बाद सभी स्तर के स्कूलों तथा कॉलेजों की स्थापना की गई। जब अभी जो हमने पाँच स्तर बताए थे, उन पाँचों स्तरों के स्कूलों तथा कॉलेजों की स्थापना भी हो गई। फिर उसके बाद सन अट्ठारह सौ सत्तावन ईस्वी में कोलकाता तथा मुंबई विश्वविद्यालयों की स्थापना हो गई और अट्ठारह सौ सत्तावन में ही चेन्नई विश्वविद्यालय या जिसे हम मद्रास कहते हैं, ठीक है, इसकी भी स्थापना हो गई थी अट्ठारह सौ सत्तावन में ही, ठीक है। तो यहाँ पे जो तत्कालीन प्रभाव हुआ कि अठारह सौ छप्पन सभी प्रांतों में शिक्षा विभागों की स्थापना हो गई, सभी प्रांतों में सहायता अनुदान प्रणाली का शुभारंभ हो गया, सभी स्तर के स्कूलों तथा कॉलेजों की स्थापना हो गई। अट्ठारह सौ सत्तावन ईस्वी में कोलकाता, चेन्नई, मुंबई विश्वविद्यालयों की स्थापना हो गई। अब अगर हम आगे बात करें तो आगे घोषणा का दीर्घकालीन प्रभाव क्या हुआ, अब हम इसको भी देख लेते हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे शिक्षा राज्य का दायित्व माना जाने लगा तथा राज्य के नियंत्रण में हो गई। तो अगर आप बात करो उस समय राज्य का मतलब हो गया सरकार, ठीक है, राज्य का मतलब हो गया सरकार। तो उस समय सरकार तो कंपनी ही थी, कंपनी का ही सारा शासन था। तो शिक्षा कंपनी का दायित्व हो गई, कंपनी का दायित्व हो गया कि वो लोगों को शिक्षित करे, ठीक है। यहाँ पे ये बात की जा रही है कि शिक्षा राय कि शिक्षा राज्य का दायित्व माना जाने लगा तथा राज्य के नियंत्रण में हो गई, ठीक। और हमारा अगला पॉइंट है कि सहायता अनुदान प्रणाली को अनवरत कर दिया गया, कि सहायता अनुदान प्रणाली को जारी रखा गया। जो वुड्स ने बात की थी कि सहायता अनुदान प्रणाली बनाई जाए और विद्यालयों को सहायता दी जाए, तो यहाँ पे सहायता अनुदान प्रणाली को अनवरत कर दिया गया। लेकिन यहाँ पे जो विद्यालयों के सहायता की बात की थी, ठीक है, तो यहाँ पे जो सहायता थी वो केवल उस अनुदान प्रणाली से केवल पचास प्रतिशत ही देने थी, बाकी जो प्रचा बाकी जो पचास प्रतिशत का व्यय था, ठीक है, वो विद्यालयों को स्वयं से वहन करना होता था। सिर्फ ये जो अनुदान प्रणाली थी इससे केवल वो पचास प्रतिशत का दान या अनुदान ले सकते थे, ठीक है। तो ये चीज़ यहाँ पे इंपॉर्टेंट, इसको आप ध्यान रख-, ध्यान रखिएगा कि सहायता अनुदान प्रणाली में जो विद्यालय होते थे वो केवल पचास प्रतिशत का ही अनुदान ले सकते थे और बाकी जो पचास प्रतिशत का व्यय होता था उन्हें स्वयं से करना होता था, ठीक है। तो अगर हम आगे अब बात करें तो शिक्षा संगठन को विभिन्न स्तरों में विभाजित कर दिया गया। शिक्षा संगठन को विभिन्न स्तरों में विभाजित, विभाजित कर दिया गया। अभी जो हमने पांच स्तर बात किए थे कि प्राथमिक हो गया, मिडिल हो गया, हाई स्कूल हो गया, ठीक है, ऐसे ऐसे पांच स्तरों में इसको विभाजित किया गया था, और हमारा अगला पॉइंट है कि भारतीय शिक्षा के उद्देश्य आधुनिक भारतीय परिप्रेक्ष्य में निश्चित हुए। तो यहाँ पे जो आधुनिक भारतीय पाश्चात्य सभ्यता थी, जो अंग्रेजी साहित्य की शिक्षा थी, ठीक है, उसकी बात की जा रही है कि आधुनिक शिक्षा को अंग्रेजी माध्यम के रूप में यहाँ निर्धारित किया गया और पाश्चात्य शिक्षा को यहाँ भी बढ़ावा दिया गया। ठीक, अब अगर हम आगे इसमें बात कर लें तो आगे शिक्षा का पाठ्यक्रम, शिक्षा की पाठ्यचर्या में पाश्चात्य ज्ञान विज्ञान का विस्तार किया गया। ठीक है, शिक्षा की पाठ्यचर्या जो थी उसमें पाश्चात्य ज्ञान विज्ञान का विस्तार किया गया। और अगला पॉइंट है उच्च शिक्षा का माध्यम अंग्रेजी रखा गया। उच्च शिक्षा का माध्यम यहाँ पे अंग्रेजी किया गया। और अगला पॉइंट है क्रमबद्ध विद्यालयों की निरंतरता, मतलब क्रमबद्ध विद्यालय जो खोले गए तो यहाँ पे ध्यान दिया गया कि जो जो स्टूडेंट हैं वो सीधे पहले प्राथमिक में पढ़े, फिर उच्च प्राथमिक पढ़े, ऐसे ऐसे वो पांचों स्तरों पे पढ़ाई अपनी जारी रखें। यहाँ पे इस बात का ध्यान रखा गया इसमें। ठीक है, फिर सबसे ला सबसे जो आखिरी पॉइंट है कि जन शिक्षा, स्त्री शिक्षा, व्यावसायिक शिक्षा और अध्यापक शिक्षा में प्रगति की यहाँ भी हुई। ठीक है, कि इससे जन शिक्षा में प्रगति हुई, स्त्री शिक्षा को यहाँ पे बढ़ावा मिला और व्यावसायिक शिक्षा को और अध्यापक शिक्षण की पहली बार इसमें बात की गई थी, तो इससे अध्यापक शिक्षा में भी प्रगति हुई। ठीक है, तो यहाँ से हमारा wood dispatch भी कंप्लीट होता है और ये NIOS सीरीज़ की हमारी चौथी वीडियो थी। ठीक है, इसके पहले हमारी तीन वीडियो हो गई है और जो हमारा ब्लॉक चल रहा है 500, जो हमारा पाठ्यक्रम है NIOS का 501 और उसका हमारा ब्लॉक चल रहा है अभी पहला। ठीक है, तो इसका जो हमारा चैप्टर नंबर एक है इसकी हमारी ये चौथी क्लास थी। इसके बाद हमारी जो पाँचवीं क्लास होगी उसमें हमारा ये चैप्टर एंड हो जाएगा। ठीक है, तो अगर आपने बाकी तीन क्लासेस नहीं देखी तो आप उनको देख लीजिएगा और हम मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। ठीक है, तो धन्यवाद दोस्तों, उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। तो, तो वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो आप चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा और वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। धन्यवाद दोस्तों।